नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक ऐसे विषय पर आप सभी से बात करने वाली हूँ जो कि विषय है कि यदि आपने सपने में हनुमान चालीसा अगर पढ़ी है तो यह सपना कैसा होता है। दोस्तों, सपने में हनुमान चालीसा पढ़ते हुए खुद को देखना या किसी और के मुख से हनुमान चालीसा खुद को सुनते हुए देखने का अर्थ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ ही साथ मैं आपको एक उपाय बताऊंगी जो कि यदि आप यह सपना देखते हैं तो आपको निश्चित रूप से करना ही चाहिए। दर्शकों, दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सपने में हनुमान चालीसा पढ़ना या सुनना एक बेहद ही शुभ संकेत देने वाला सपना माना जाता है। जो भी व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, यदि वो सपने में हनुमान चालीसा को स्वयं पढ़ता है या फिर उसका वाचन सुन लेता है, उसका जीवन सफल हो जाता है। यह सपना एक बेहद ही अच्छे सपनों में से एक सपना माना जाता है। यह सपना देखने का सीधा अर्थ है कि आपकी सारी मुश्किलें, परेशानियां कटने वाली हैं। यह सपना आम तौर पर किसी भी साधारण मनुष्य को यूं ही नहीं आ जाता। यह सपना देखने के पीछे एक बहुत ही बड़ा कारण होता है और वह कारण यह होता है कि भगवान का आशीर्वाद सीधा आपके। यह सपना देखने के पश्चात दोस्तों, आपको इस सपने को किसी से भी शेयर नहीं करना चाहिए, ना ही किसी को बताना चाहिए कि आपने यह शुभ स्वप्न देखा है। आप कोशिश करें कि आप इस सपने को अपने तक ही सीमित रखें। यदि आप यह सपना रात के बारह से दो बजे के बीच में देखते हैं तो इस सपने का फल आपको तीन महीने के भीतर प्राप्त होगा। यही सपना आप दो से चार बजे के बीच में देखेंगे तो सपने का फल आपको एक महीने के भीतर प्राप्त होगा और यही सपना आप चार से छः बजे के बीच में देखते हैं तो सपने का फल आपको एक हफ्ते के भीतर ही प्राप्त हो जाएगा। यह सपना देखने के बाद आपको मंगलवार के दिन हमेशा ही हनुमान चालीसा पढ़नी चाहिए। यह करना आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। और यही सपना अगर आपको बार बार दिख रहा है तो आपको शनिवार और मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में अवश्य ही दर्शन करना चाहिए, तो आपके लिए यह लाभकारी सिद्ध होगा। राधे राधे दर्शकों, आप सभी का मंगल हो। आप सभी सदैव ही हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। कोई भी परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे चैनल को ज़रूर ही लाइक करें और निश्चित रूप से सब्सक्राइब करें।